Welcome to my channel. मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Tips Theatre में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बालों से जुड़ी हुई समस्याओं को हल करने के लिए आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ, ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाला है। आपके बालों से जुड़ी हुई जो भी समस्या है, चाहे हेयर फॉल की हो, हेयर थिनिंग की हो, या बाल हमारे लंबे नहीं हो रहे हैं, या डेंड्रफ की परेशानी है, या उम्र से पहले हमारे बाल सफ़ेद होने लगे हैं, इन सारी परेशानियों से आपको निजात मिलेगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है लाल छिलके वाला प्याज। प्याज के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा दोस्तों कि हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और वाकई में प्याज का रस हमारे बालों को बहुत ही अच्छी तरह से नरिश करता है, हमारे हेयर फॉलिकल को न्यूट्रिएंट्स देकर उन्हें जड़ से मजबूत बनाता है। और जब हमारे बाल जड़ से मजबूत होंगे तो अपने आप ही बालों का टूटना रुकेगा, बालों का टूटना रुकेगा, बालों का झड़ना रुकेगा, तो बालों में घनापन आएगा। बालों की जितनी अच्छी आप केयर करेंगे दोस्तों, बाल आपके उतने ही हेल्दी रहेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, प्याज का छिलका निकाल लेना है और इसके बाद आपको प्याज का रस निकालना है। प्याज का रस निकालने के लिए आप चाहें तो प्याज को छोटे टुकड़ों में काट कर आप ग्राइंडिंग जार में डालकर आप इसका रस निकाल सकते हैं, या फिर आप प्याज को कद्दूकस भी कर सकते हैं। किसी भी ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके उसका जूस निकाल सकते हैं, या फिर बारीक काट कर भी आप इसका रस निकाल सकते हैं। दोनों में से कोई भी तरीके से हमें तो यहाँ लेना है प्याज का रस। प्याज जब आप काटते हैं दोस्तों, अभी मैं काट रही हूँ, मेरी आंखों में बहुत आंसू आ रहे हैं और आपके भी आंखों में आंसू आते होंगे, क्योंकि प्याज में हाई अमाउंट में सल्फर होता है और यही सल्फर हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। बालों के झड़ने को रोकता है, उम्र से पहले जो हमारे बाल सफ़ेद हो रहे हैं दोस्तों, उन्हें सफ़ेद होने से बचाता है और नए बाल जो हमारे उगते हैं वह जड़ से ही काले उगते हैं। साथ ही साथ ये जो सल्फर होता है दोस्तों, हमारे स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है और ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है तो हेयर ग्रोथ अच्छी होती है, नए बाल उगना स्टार्ट होते हैं। और ये जो प्याज में सल्फर होता है दोस्तों, ये कोलेजन टिश्यू के प्रोडक्शन को इम्प्रूव करता है। कोलेजन टिश्यू का प्रोडक्शन अच्छा होगा तो बाल हमारे हेल्दी रहेंगे, बाल हमारे लंबे रहेंगे, बालों का झड़ना भी रुक जाएगा। तो बहुत से लोगों को प्याज की स्मेल पसंद नहीं होती है, परंतु बालों की केयर के लिए प्याज का रस बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसलिए आप अगर बालों को अच्छा रखना चाहते हैं तो थोड़ी सी इसकी स्मेल को बर्दाश्त कर लें। तो प्याज को मैंने ग्राइंड कर लिया है। वैसे भी प्याज ओनियन बहुत ही जूसी होता है तो पीसने में आपको कोई ख़ास परेशानी नहीं होगी, आसानी से प्याज ग्राइंड हो जाता है। ये देखिए, तो बढ़िया अच्छा इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है। एक छन्नी में डालकर आपको इसका रस निकाल लेना है।
तो बालों की केयर ज़रूर करें दोस्तों, तो ही बाल आपके लंबे होंगे, घने होंगे। बालों में घनापन होना बहुत ज़रूरी है। हमारे चेहरे को खूबसूरत बनाते हैं बाल। हमारे चेहरे पर बालों का सुंदर होना बहुत ज़रूरी है। बालों में अच्छी चमक आती है ओनियन जूस को लगाने से। और जो बाल हैं दोस्तों, हेयर थिनिंग, हेयर फॉल की जो समस्या है, डेंड्रफ की समस्या भी दूर करता है, क्योंकि प्याज में भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, जिससे हमारे स्कैल्प में यदि किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, डेंड्रफ की परेशानी है, उसे भी दूर करता है ओनियन जूस। और ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है, जिससे हमारी हेयर ग्रोथ अच्छी होती है। तो ये हमारा शुद्ध प्याज का रस बनकर तैयार है। बाज़ार में तो तरह-तरह की दवाइयाँ, तरह-तरह के क्रीम, तरह-तरह के तेल आते हैं बाल को झड़ने से बचाने के लिए, परंतु हमेशा घर के घरेलू नुस्खे का ही प्रयोग करें। 100% वर्क करता है। ऐसा है दोस्तों कि किसी भी रेमेडी को वर्क करने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है। आप सोचेंगे हमने एक बार लगाया और इसका हमें रिजल्ट मिल जाए, कुछ दिन तो आप ज़रूर ट्राई करें, सप्ताह दो सप्ताह तो आप ज़रूर ट्राई करें, 100% रिजल्ट मिलेगा। और कोई भी घरेलू नुस्खा होता है उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। यहाँ पर मैंने लिया है कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल। आप देख सकते हैं दो तरह का तेल दिख रहा है दोस्तों। एक तेल मैं आयुर्वेदिक दुकान से लेकर आई हूँ जो कि थोड़ा गहरे रंग का कैस्टर ऑयल है, और एक तेल की जो लाइट कलर का है उसे मैंने मेडिकल स्टोर से लिया है। तो ज़्यादा प्यूरीफाई लग रहा है ये वाला तेल मुझे, जो लाइट कलर का। और जो डार्क कलर का है दोस्तों, वह आप इसे कह सकते हैं ब्लैक कैस्टर ऑयल भी कहते हैं इसे। तो आयुर्वेद दुकान से जो मैंने लिया है वो थोड़ा गहरे रंग का अरंडी का तेल है। अरंडी का तेल हमारे बालों को जड़ से काला बनाता है, बालों के झड़ने को बिल्कुल ही रोक देता है, हेयर फॉल की सारी समस्याएं दूर करता है कैस्टर ऑयल। एक चम्मच मैंने यहाँ पर अरंडी का तेल डाला है दोस्तों। जो कैस्टर ऑयल होता है इसे कभी भी आपको डायरेक्ट अपने बालों पर नहीं लगाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है। यदि इस गाढ़े गाढ़े तेल को डायरेक्ट आप अपने बालों पर, स्कैल्प पर लगाएंगे दोस्तों, तो आपको लगाने में भी परेशानी होगी, क्योंकि इतना थिक होता है ये कि मसाज करने से आपके बल्कि बाल टूटने लगेंगे। हमेशा कैस्टर ऑयल को किसी कैरियर ऑयल के साथ मिक्स करें, नारियल के तेल के साथ, आप ऑलिव ऑयल के साथ, किसी भी तेल के साथ मिक्स करके ही आपको कैस्टर ऑयल को लगाना है। परंतु यहाँ तो मैंने एक चम्मच कैस्टर ऑयल को प्याज के रस में डाला है दोस्तों, जो कि आपके बालों की सारी समस्याओं को दूर करेगा। प्याज का रस हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है और ऊपर से हमने इसमें डाला है अरंडी का तेल। कैस्टर ऑयल बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों, बालों को जड़ से मजबूत बनाता है। और जब हमारे बाल जड़ से मजबूत होंगे तो अपने आप ही बालों का टूटना, बालों का झड़ना रुकेगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी, बालों में कालापन आएगा। उम्र से पहले जो बाल सफ़ेद हो रहे हैं, जिसे कि हम प्री मैच्योर हेयर कहते हैं दोस्तों, उस समस्या से भी छुटकारा मिलेगा। नए नए बाल उगेंगे दोस्तों। तो आपको क्या करना है, वैसे आप चाहें तो आप इसे रात भर लगाकर रख सकते हैं। जिस दिन आपको हेयर वॉश करना है आप उस दिन रात भर लगाएं। ये देखिए मेरी बेटी आपको इसे अप्लाई करने का सही तरीका बता रही है। एक कॉटन बॉल लिया है, कॉटन बॉल में मैंने इस ओनियन जूस और कैस्टर ऑयल के जो मिक्सचर है उसे डिप कर लिया है। जगह जगह से मांग निकालते जाएं, पार्टीशन करते जाएं और ये जो रुई का फोहा लिया है हमने, कॉटन बॉल लिया है, उसे ओनियन जूस में डीप करते जाएँ, डिप करते जाएँ, डुबाते जाएँ और अपने स्कैल्प पर धीरे धीरे से इसे दबाकर प्रेस करते हुए निचोड़ते जाएं ताकि ओनियन जूस आपके पूरे स्कैल्प पर लग जाए। ये देखिए फिर से कटोरी से लिया है और ये देखिए कॉटन बॉल को डिप किया है और बस धीरे धीरे करके ही आपको ये लगाना, पूरे स्कैल्प पर लगाएं दोस्तों। और इसे लगाने के बाद बालों की बहुत अच्छी स्कैल्प की मसाज ज़रूर करें। अपने बालों की स्कैल्प की मसाज करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ऑयल लगाने के बाद इससे ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है और जो हमारे स्कैल्प पर डेड सेल होते हैं वह भी आसानी से रिमूव होते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैं दबाती जा रही हूँ कॉटन बॉल को मेरी बेटी, और पूरे सिर पर लगाना है। बालों के पीछे लगाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। 100% वर्क करने वाला यह नुस्खा है। आप खुद देखेंगे आपके बाल बहुत ही जल्दी लंबे होंगे, उनमें कालापन आएगा, बालों का टूटना बिल्कुल ही रुक जाएगा, हेयर फॉल की समस्या से छुटकारा मिलेगा। तो बहुत इफेक्टिव रेमेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें ये दोस्तों कि वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। तो बस इस ऑयल को लगाने के बाद, कैस्टर ऑयल ओनियन जूस को लगाने के बाद आपको कम से कम पाँच मिनट तक मसाज करना है। आप चाहें तो हेयर वॉश जिस दिन करना है उसके दो घंटे पहले भी आप लगा सकते हैं, यदि आप रात भर इसे रखना नहीं चाहते हैं। कोई भी रेमेडी जितनी देर रखेंगे उतना ज़्यादा उसका असर मिलेगा।